प्रयावन सनच्छन कोले का पुरुवत्तर रेलवे लगातार समेदन शिल बनी हुई है जिसको लिए के परतीक वर्ष सतमत्रा दिवस के आउसर पर विर्षा रोपड़क कारिक्रम किया जाता है पिछले वर्ष जेल रोड पर रेलवे द्वारा एक हजार विर्ष लगाये गए थे जिसमें सभी विर्ष पूरी तरह जीवीत हैं जो विर्षा रोपड़क कारिके लिए एक नजीर है इस वर्ष लगवक 500 विर्ष लगाये गए हैं जिसके संबत में गुरुपनी से विशेश परिया रहा रहा रहे और हमारे जीवन को शुद्ध आक्सीजन मिल सके गुरुपनी से बात करते हैं पुरुवत्तर रेलवे के सीपी आरो पंकच कुमार सिंग ने कहा कर दोnova कर दो Nered आरो मिल समेश जोरुबर राहे रहे जोरुपक दो मिल सके खिरे रहाए मिल सम्का atorर बात कर दो जो sicता हैं खिम किसल मुः किन वीवन का ज Раз चेखिग लार का ओुरुप़बर ने कर साल दोरुपकों bitसे रहा हैं पुर्वोत्तर रेल्वे लगातार सम्भीदन सील बना हुआ है और इसी करम में व्रक्षा रोपन का कार हर 15 अगस्त पे रेल्वे अध्कारियों और कर्मचारियों दोरा किया जाता है पिछले वर्ष हम लोगों ने जो रोड आपकी मोहदीपुर से असुरन की तरफ जाती है बॉलिया कॉलनी और कववावा के बीच में से उस रोड के अगर आप दाहिने तरफ इदर से जाते हैं तो देखेंगे उत्तर तरफ जेल बांडी के पीछे एक गैब बना हुआ था जिसमें शहर का कूडा कच्रा और जानवर मर जाते थे तो उसको वहाँ ले जाकर लोग फेक आते थे इस तरह की सिचुएशन थी वहाँ वहाँ साफ सुथरा करके मिट्टी डालके हम लोगों ने पिछले वर्ष ब्रिक्षा रोपन किया था और लगवाद एक हजार ब्रिक आज के डेट में सर्वाइव कर रहे हैं लहर मिलब वहाँ आप जाईए उसके रिकॉर्डिंग करिए देखिए कि जितने भी पेल लगाए गये थे उस सारे के सारे अभी स्वस्त हैं अच्छी अवस्ता में हैं और इस वर्ष 15 अगस्त को पुने महा परवंदक महोदे के कर्मचारियों ने उसी नोट के दूसरी तफ दच्छर साइड में 500 क्यास पास व्रिक्ष लगाए हैं और लगातार हम लोगों की कोशिश है जो व्रिक्षा रोपड का कार हम लोग कर रहे हैं उनका सर्वाइवल हो लब जो व्रिक्ष हम लोग लगा रहे हैं उसमें लगाता लहा रहे हैं तो मेरी आप सबसे अपील है कि आप लोग रिक्ष लगाएं क्योंकि पर्यावराण संग्रक्षण बहुत ही आवस्यक है और रेल्वे ने पुर्वोत्तर रेल्वे ने गोरगपुर में यह एक नजीर पेस की है कि उसके पिछले साल के लगाए गए सारे के सारे आज सही अवस्ता में स्वच्त रूप से खड़े हैं धन्यवाद कुछ ऐसे जो भी होते हैं कि ब्रिक्ष जो भी लगाएं अगर आप प्लैंड वे में लगा रहे हैं बड़े प्लॉट पे लगा रहे हैं अगर कोई गवर्मेंट का सिस्टम लगा रहा है तो उसकी निगरा चानवर अंदर घुसके उसको नुकसान ना पहुंचा सके दूसरा उसका भी देख रहें गोबर की खाद यूरिया यह सब डालें जैसे कि आप अपने खेतों में करते हैं और एक साल तक की निगरानी किसी भी पेंट को लगाने में बड़ी आवस्यक होती है तो यह क्या दो तो इसे आपको मांसिक रूप से आप कभी तनाव में नहीं रहेंगे आपको एक अच्छी फीलिंग आएगी नेचर के साथ रहने की वजह से और अपने जो हमारा भविष है उसको और अच्छा और सुद्रिड बनाएंगे हम लोग देखेंगे विरिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष देखेंगे विरिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् सबसे बड़ी चीजन तो सबको एक अच्छा ओक्सीजन चाहिए आज के समय में जब इतने ज़्यादा वहिकिल्स हो गया है करवन डाई ऑक्साइड का उस सर्जन इतना ज़्यादा हो गया है ऐसे हालात में हम लोगों को व्रिक्ष लगाना इसलिए आवस्यक है कि कम से कम हमारे आने वाली पीड़ी को ऑक्सीजन अपने देखा होगा कि पिछले कुछ सालों से बड़े शहरों में इस्पेसली दिल्ली म ना फैले इसको रोगने के लिए व्रिक्ष लगाना बेहद ही महत्पूर्ण है और मैं सबसे अपील करूंगा किसके डिरेक्ट इंडिरेक्ट फायदे हैं आप अपने लिए न सही अपनी आने वाली पीड़ी के लिए अपने भविस्थ के लिए व्रिक्षा रोपन करें और पेडों की रक्षा अपने संतान के भात ही करें